Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। I am really sorry, मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो अपलोड कर रही हूँ क्योंकि मैं बहुत ही बिज़ी थी। और आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको दिखाऊंगी party makeup कैसे करना है। ये कम्प्लीटली बिगिनर्स के लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है फेस मिस्ट, जो कि हाइड्रेशन और ग्लो के लिए होता है। इसको लगाने के बाद थोड़े से आप हाथों से डैप कर लीजिए ताकि स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए। Then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मॉइस्चराइज़र, और मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद भी आपको थोड़ी देर मसाज करना ही पड़ेगा ताकि फाउंडेशन से पहले आपका स्किन जो है वो बिल्कुल रूखा ना हो और स्मूथली फाउंडेशन ब्लेंड हो जाए। और जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर रही हूँ, अगर आपको लगता है कि थोड़ा कॉस्टली है तो उसका अल्टरनेट भी मिल जाएगा। अब मैं यूज़ करूँगी प्राइमर, और ये प्राइमर ओपन पोर्स और फाइन लाइंस के लिए है जो कि मिनिमाइज़ करता है। और कई ऐसे प्राइमर भी आते हैं जो मेकअप को फिक्स करता है, वो आपको उस उसी हिसाब से ख़रीदने पड़ेंगे जो आपको चाहिए। अगर आपका फाउंडेशन ऑलरेडी लॉन्ग वेयरिंग है तो आपको उस प्राइमर की ज़रूरत ही नहीं है। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी स्टूडियो स्कल्प्ट फाउंडेशन, ये मैक का है और ये जेल बेस्ड फाउंडेशन है, ड्राई स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसमें मैंने दो कलर मिक्स किया है, थोड़ा लाइट और डार्क। इसको लगाने के लिए मैं स्पंज ही रेकमेंड करूँगी अगर आप में से कोई बिगिनर हो मेकअप में। पहले स्पंज से प्रैक्टिस करिए, फिर अगर आपको लगता है कि स्पंज में आप अच्छे हो गए हो, फिर आप ब्रश से शुरू कर सकते हो। अदरवाइज़ ब्रश से आप डायरेक्टली यूज़ करोगे तो बहुत सारे स्ट्रोक्स आएंगे, आपको यूज़ करने में बहुत ही डिफ़िकल्ट होगी, प्रोडक्ट वेस्ट हो जाएगा। तो आप प्रैक्टिस जो है वो स्पंज से ही करिए लगाने के लिए। और जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ, जो भी प्रोडक्ट्स मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, हो सकते हैं कि वो थोड़े कॉस्टली हो, इसका सब्स्टिट्यूट आपको ज़रूर मिल जाएगा मार्केट में। जैसे कि ये फाउंडेशन है, थोड़े ड्राई स्किन के लिए है, ग्लॉसी फिनिश में है, फुल कवरेज है। तो ऐसा ही फाउंडेशन आप मेबलिन में देख सकते हो, लैक्मे में देख सकते हो या लॉरियल में देख सकते हो। तो don't be confuse products को लेके। अब चलिए फेस को थोड़ा सा शेप भी देते हैं। इसके लिए मैंने लिया है वेट एंड वाइल्ड का कंटूरिंग पैलेट और ब्रश। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि शेप कैसा है, थोड़ा सा एंगल्ड है। इसको मैं यूज़ कर रही हूँ हॉलो ऑफ the cheeks, जहाँ पे ऑलरेडी हमारा स्ट्रक्चर बना हुआ है हॉलो, वहीं पे आपने यूज़ करना है। बैक एंड फोर्थ स्ट्रोक्स बोलते हैं इसको। जैसे हम कोई चीज़ घिसते हैं इस तरीके से आपने लगाना है। उसमें लाइन बना के बिल्कुल काला काला ऐसा नहीं करना है। बहुत लोग ये गलतियां करते हैं कंटूरिंग करते वक्त। और इसको मैंने जॉ लाइन पे भी लगा लिया है, क्योंकि आप हॉलो ऑफ the cheeks और जॉ लाइन दोनों जगह पे आप लगाते हैं तभी जाके आपका फेस शेप जो है वो शेप में आता है, अदरवाइज़ डिफाइन नहीं होता है, सिर्फ आप ऊपर के तरफ यूज़ करते हैं तो। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लशर। इसके लिए मैंने ब्रश चेंज कर लिया है जो कि स्पेसिफिक साइज़ है और इसको मैं यूज़ करूँगी एप्पल ऑफ द चीक्स. और जब मैं ब्लेंड कर रही हूँ बहुत ही केयरफुली, कंटूरिंग के ऊपर बिल्कुल मिक्स नहीं करना है। अब चलिए देखते हैं हाइलाइटर कैसे यूज़ करना है और कौन सा कलर। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें तीन कलर दिया है और इसको लगाने के लिए मैंने बिल्कुल पतला फ्लफ़ी ब्रश लिया है। इसको मैं सिर्फ चीक बोन पे यूज़ कर रही हूँ। मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि हाइलाइटर बहुत आगे तक नहीं लेके आना है और ना ही ब्लशर के ऊपर मिक्स करना है। अब मैं साथ ही साथ थोड़ा सा नोज़ भी कंटूरिंग करूँगी, सेम ब्राउन कलर से, ब्रश भी सेम है, इसको सीधे स्ट्रोक्स में यूज़ करना है। लेकिन ध्यान रखिए कि आप कंटूरिंग करते वक्त बिल्कुल उसको जला भुना के एकदम डार्क ऐसा नहीं करना है। कलर देखिए कि अगर आपको कितना डार्क चाहिए उसी हिसाब से आप लगाइए। बहुत ज़्यादा डार्क करते हैं तो बहुत ही अजीब लगता है, बिल्कुल सूट नहीं करता। और इसमें जो लाइट कलर दिया है वो मैं यूज़ करूँगी सेंटर में। अब चलिए आई मेकअप शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे कंसीलर पैलेट लिया है। ये इसलिए लगाया है क्योंकि आपका आई शेडो जो है वो लगाने के लिए आपको कुछ बेस चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू कलर का आई पेंसिल ले रही हूँ। इसको मैं लाइनर की तरह यूज़ करूँगी। पहले थोड़ा सा मोटा ही आप ड्रॉ करिए, फिर इसको मैं स्मच करूँगी। ये आई शेडो फ्लैट ब्रश है इससे, और जब मैं स्मच करूँगी तो कलर को फेड नहीं करूँगी, जो लाइन है उसी को ही मैंने इसको सॉफ्ट करना है, अदरवाइज़ कलर फेड हो जाएगा तो आपका बेस इतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है ब्लू आई शेडो जो कि थोड़ा सा शाइन है, और इसको पूरे आईलिड पे जहाँ पे आपने पेंसिल लगा के स्मच किया है उस एरिया पे आप इस कलर को पूरा लगा लीजिए डैप करके। अगर आप इस तरीके से नहीं लगाएंगे तो पूरा कलर आपके बेस में गिर जाएगा। अब मैंने यहाँ पे ब्रश चेंज कर लिया है जो कि फ्लफ़ी शेप में है। उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी ब्राउन बर्गंडी कलर और इसको मैं यूज़ कर रही हूँ क्रीज़ पे। जो मेरा क्रीज़ था उसको मैं सॉफ्टली डिफाइन कर रही हूँ, बट यहाँ पे कोई मैं हार्श लाइन नहीं क्रिएट कर रही हूँ। और ब्लेंड करने के लिए आपको यही ब्रश यूज़ करना है जिसको ब्लेंडिंग ब्रश बोलते हैं। अब मैंने यहाँ पे स्मजर ब्रश लिया है जिसकी हेल्प से मैं लोअर लिड पे स्मज कर रही हूँ। ब्लू आई शेडो मैंने यूज़ किया है। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ पेन आईलाइनर जो कि बिगिनर्स के लिए परफेक्ट है, जिनका हाथ शेक करता है लाइनर लगाते वक्त, बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं है तो आप इसी लाइनर से आप शुरू कीजिए, आपका हाथ बहुत ही अच्छा चलने लगेगा। और ये जो लाइनर है ये काफ़ी डार्क भी है। जब भी आई शेडो लगाने के बाद आप लाइनर यूज़ करते हैं वो थोड़ा सा पतला होना चाहिए, अदरवाइज़ आई शेडो जो आपका है बिल्कुल नहीं दिखेगा। अब मैं यहाँ पे लैश कर्लर से आई लैश कर्ल कर रही हूँ मस्कारा लगाने से पहले, मस्कारा एंड फेक लैश लगाने से पहले।
उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है ये वॉल्यूमनाइजिंग मस्कारा और इसको मैं पूरे लैशेस पे यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पे स्मज फ्री काजल यूज़ कर रही हूँ जो नहीं फैलता है। अगर आपको सूट नहीं करता काजल तो आप कोई न्यूड पेंसिल लीजिए या फिर आप यूज़ ही मत करिए, वो भी अच्छा लगेगा। ज़रूरी नहीं कि हर लुक में काजल यूज़ करना है। अब मैंने यहाँ पे लिया है आईब्रो जेल जो कि ब्राउन कलर का है, डार्क ब्राउन, और इसको लगाने के लिए मैंने एंगुलर ब्रश लिया है। ये आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए ये वाला पार्ट, क्योंकि आई आईब्रो है ये बहुत ही चैलेंजिंग होता है। बहुत लोगों को मैं देखती हूँ, स्पेशली जिनके बहुत ही कम है, क्योंकि इसको इस तरीके से ड्रॉ करना है कि शेप में भी आए और नेचुरल भी लगे। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक करते हैं, स्पेशली आगे की तरफ अगर आप ज़्यादा डार्क करते हैं तो बहुत ज़्यादा लाउड लगेगा और वो बिल्कुल भी सूट नहीं करेगा। इसीलिए आप इस पार्ट को ध्यान से देखिए कि बैक के पोर्शन में वो जो है वो डार्क होने चाहिए और फ्रंट में जो है आप लाइट रखिए, तब जाके ये नेचुरल लुक आएगा। अब मैं यहाँ पे पेंसिल ब्रश से जो हाइलाइटर मैंने चीक बोन पे यूज़ किया था वही हाइलाइटर मैं टीयर डक्ट में भी यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि मेरी आईज़ और ज़्यादा बड़ी लगेगी फ्रंट में। अब जब आईज़ में हमने इतना स्ट्रॉन्ग कलर यूज़ किया है तो लिप्स को थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर लेते हैं। उसके लिए मैंने ये काइंडा सेक्सी न्यूड लिपस्टिक है, इसको मैंने यूज़ किया है। चाहे तो आप सिर्फ लिप पेंसिल भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी लिप पेंसिल, बट ऐसे लाउड कलर नहीं होना चाहिए। अब इसके बाद यूज़ करूँगी ग्लॉस, जो कि हमेशा ही ट्रेंड पे रहता है, और ग्लॉस लगाने के बाद लिप्स थोड़े से मोटे भी लगते हैं और अच्छा लगता है इनफैक्ट। अब मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी आई लैश, जो कि मेरे नेचुरल लैश के बहुत ही करीब मैं स्टिक करूँगी इसको। बहुत लोग स्किन के ऊपर चिपका देते हैं या फिर फ्रंट से उतर रहा होता है, बैक से भी निकल रहा होता है, तो ये गलती आपने नहीं करना है। ग्लू अच्छे से लगाइए, इतना लगाइए कि आपके लैश में चिपक जाए, अदरवाइज़ ज़्यादा ग्लू भी लगाते हैं तो वो स्टिक नहीं करता है। यहाँ पे मेरा मेकअप जो है कंप्लीट होता है और दोबारा से मैं ये मिस्ट यूज़ कर रही हूँ ग्लो के लिए। हेयर मैंने ऑलरेडी वेव कर लिया था और I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching me. Bye bye.